सो हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूं फिर से एक बार नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्होंने अभी अभी नया मोबाइल खरीदा है या फिर नया मोबाइल लेने की सोच रहे हैं। दोस्तों, होता क्या है, जब भी हम कोई नया मोबाइल खरीदते हैं तो कुछ ऐसे basic मगर इंपॉर्टेंट बातें होती हैं जो हम भूल जाते हैं, मिस कर जाते हैं। तो नया मोबाइल खरीदते समय इन basic मगर वेरी इंपॉर्टेंट बातों को अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। बताऊंगा इसी के बारे में पूरी जानकारी डिटेल में। इससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे सब्सक्राइब बटन के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी ऐसी इंफॉर्मेटिव और यूजफुल वीडियो की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। दोस्तों, जब भी हम कोई नया मोबाइल खरीद रहे होते हैं, एक स्मार्टफोन से दूसरे स्मार्टफोन पर स्विच हो रहे होते हैं, तब एक बहुत ही ज़रूरी बात यह है कि हमें सबसे पहले हमारे जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं, हम अपने जितने भी फ़ोन नंबर्स हैं, उन्हें गूगल में सिंक कर लेना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, मैं मानता हूँ ये बहुत ही basic चीज़ है, लेकिन कई सारे लोग ये भूल जाते हैं। तो नया मोबाइल खरीदने से पहले हमने सारे नंबर्स को गूगल पर सिंक कर लेना है, क्योंकि जैसे ही हम नए मोबाइल पर जीमेल से साइन इन कर लेते हैं, हमारे सारे नंबर ऑटोमेटिकली नए फ़ोन पर सेव हो जाते हैं। तो ये एक बहुत ही basic मगर इंपॉर्टेंट बात है जो हम सभी को पता होनी चाहिए। दोस्तों, यहाँ पर एक बात जान लीजिए कि फेस अनलॉक ये सिक्योरिटी फीचर नहीं है, बल्कि एक कंफर्ट फीचर है। साथ ही फिंगरप्रिंट अनलॉक ये फेस अनलॉक से बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करता है और इसीलिए as a security feature fingerprint unlock को ही पहली प्रायोरिटी दीजिए। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि हमारा फिंगरप्रिंट अनलॉक भी बहुत बढ़िया तरीके से काम नहीं करता है, तो यहाँ पर मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक बताता हूँ। आपने जिस फिंगर को एक बार रजिस्टर किया है उसी फिंगर को दोबारा से रजिस्टर कीजिए। जी हाँ दोस्तों, अपने सेटिंग में जाकर ऐड फिंगरप्रिंट में जाना है और वहां पर दोबारा वही फिंगर ऐड कर देना है जिसे आपने पहली बार किया है। इसलिए उसी फिंगर को अलग-अलग एंगल से ऐड कर देना है। अगर आप सीधी फिंगर रखेंगे तो वह ऐड नहीं होगा, इसलिए उसे अलग-अलग एंगल से ऐड कर देना है। और I am sure दोस्तों, इसके बाद आपको फिंगरप्रिंट अनलॉक की प्रॉब्लम नहीं होगी। दोस्तों, हम नया फ़ोन खरीदने के बाद व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, न जाने कौन से कौन से एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेते हैं। मगर दोस्तों, इन सभी एप्लीकेशन को डाउनलोड करने से पहले एक बहुत ही ज़रूरी एप्लीकेशन है जिसका नाम है find my device. इसे इंस्टॉल कर लेना है, क्योंकि अगर आपका फ़ोन कहीं गुम गया, कहीं खो गया, तो ये उसे ढूंढने में मदद करता है। दोस्तों, इस एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसे इंस्टॉल कर लीजिए। इसके बाद आप समझ पाएंगे कि ये एप्लीकेशन कैसे काम करता है, तो इसे ज़रूर डाउनलोड कीजिए। अब दोस्तों, नया फ़ोन खरीदने पर एक basic चीज़ है जो हम भूल जाते हैं, उसका IMEI number physically save करना। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने नया फ़ोन खरीदा है तो उसका IMEI number physically या फिर कहीं लिख कर सेव करके रखिए। इसके लिए क्या करना है, सिंपली से हमारे मोबाइल पर स्टार हैश ज़ीरो हैश इसे डायल करना है। आपको आपका IMEI number screen पर दिख जाएगा। सिंपली से उसका स्क्रीनशॉट लीजिए, गूगल क्लाउड पर सेव कर लीजिए या फिर अपने किसी फैमिली मेम्बर के व्हाट्सएप पर भेज दीजिए और उसे सेव करने के लिए बोलिए। बाई चांस अगर आपका फ़ोन चोरी हो जाता है तो टेलीकॉम ऑपरेटर सबसे पहले यही नंबर मांगते हैं, तो इस नंबर की वजह से आपका खोया हुआ फ़ोन ढूंढने में मदद हो सकती है। दोस्तों ये जो पॉइंट है ये आपके कंफर्ट के लिए है, क्योंकि दोस्तों जब भी हम कोई नया फ़ोन खरीदते हैं तब उसका यूआई यानी लॉन्चर हमें पसंद नहीं आता है। तो ऐसे में कई ऐसे थर्ड पार्टी लॉन्चर्स होते हैं जो हमारे फ़ोन के लुक एंड फील को बहुत ही बढ़िया बना देते हैं, जैसे Nova launcher या फिर पोको लॉन्चर। ये बहुत ही पुराने लॉन्चर हैं, ट्राइड एंड टेस्टेड हैं और भरोसेमंद हैं, जिससे हमारा फ़ोन का फील और लुक बहुत ही बढ़िया बन जाता है। तो इन्हें ज़रूर ट्राई करके देखें, इनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो दोस्तों इन सब basic मगर इंपॉर्टेंट चीज़ों के साथ साथ हमें कुछ इन चीज़ों पर भी ध्यान देना है कि जैसे हमारे फ़ोन को लेटेस्ट वर्जन पर हमेशा अपडेटेड रखना है, जितने भी ब्लोटवेयर और यूजलेस एप्लीकेशंस हैं उन्हें अनइंस्टॉल कर देना है। यहाँ तक कि फेसबुक और इंस्टाग्राम जैसे एप्लीकेशन भी अनइंस्टॉल कर दीजिए और इनके लाइट वर्जन्स का इस्तेमाल कीजिए, जैसे फेसबुक लाइट, इंस्टाग्राम लाइट, क्योंकि इन एप्लीकेशंस की साइज़ भी कम होती है और ये कम रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते हैं, जिससे आपके फ़ोन की बैटरी और आपका डेटा भी सेव हो जाता है, साथ ही आपके फ़ोन की परफॉर्मेंस भी बरकरार रहती है। इसके साथ ही दोस्तों जब भी हम नया फ़ोन खरीदते हैं तब फ़ोन के सेटिंग में जाइए और देखिए कि हमारा मोबाइल क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता, क्योंकि आजकल के फ़ोन्स वाकई में स्मार्ट हो चुकी हैं। इसलिए थोड़ा सा वक्त निकालिए और फ़ोन के सेटिंग में जाकर देखिए कि हमारा फ़ोन क्या कर सकता है और क्या नहीं कर सकता है। तो दोस्तों ये थे कुछ basic मगर बहुत ही इंपॉर्टेंट Tips जो हमें नया मोबाइल खरीदते समय पता होने चाहिए। दोस्तों आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो इसे अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव और यूजफुल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं।